नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मरुद्रा जर्नी के अंदर और दोस्तों आज जो हमारी यात्रा होने वाली है वो बीका नेर से और जैसलमेर की होने वाली है और दोस्तों अभी हम बैटे हुए एक नहर है जो कि यहाँ पर चलती है हमेशा बीका नेर से लगबग हम 30-40 किलोमेटर आगे आ चुके हैं और यहां पर हमें यह नहर मिली है जो की काफी बड़ी नहर है और काफी गहरी भी है तो दोस्तों अभी हम आगे चलेंगे जैसल मेर और जैसल मेर का जो द्रश्य है वह आपको हम दिखाएंगे और वहां की जो डजर्ट लाइफ है विलेज दोस्तों काफी बड़ी नहर है चारतुरप का व्यू आप देख सकते हैं राजिस्तान में आपको जैसल मेर जिले में ऐसी हर्याली देखने को मिलेगी जो कि इस नहर के चलते हैं और काफी अच्छा द्रश्य यहां पर देखने को मिल रहा है तो हमारे साथ में बने रहेगा अभी हम काफी दूर चलेंगे जैसल मेर पहुंचेंगे जैसल मेर मेर में जहां हम पहुंचेंगे वहां भी काफी मनोरम द्रश्य आपको देखने को मिलेगा हुआ हैं आपको देखने रीजल दोस्तों यहां पर देख सकते हैं नायर बिलकुल सूकी पड़ी हुई है और इस तरह पाकिस्तान है अभी हम पाकिस्तान गुड़ों पिकड़े हुई है तो दोस्तों अभी हम नाथा वाला से होते हुई जैसल मेर जा रहे हैं और हम जो बोर्डर है पाकिस्तान उसके काफी करीब हैं यहां से लगबग दोस्तों एक से दो किलोमेटर की दूरी पर ही बोर्डर लगता है और देखिए दोस्तों मिट्टी अपना कब्जाद जमा चुकी है रोड पर और जो साधन आने जाने वाले हैं वो यहां पर जाए तो किस तरब से जाए तो ऐसा दरशे इसमें नजर आ रहा है तो इस वीडियो को कंटीन्यू जरूर देखना है आपको वीडियो काफी कमाल की और नोलेज़फूर होने वाली हैं वीडियोँ हैं कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों अभी हम नाथना के रोड पर चल रहे हैं और इस साइड में आप देख सकते हैं जो नहर है वो आ रही है यहां पर और तीन जगह पर यहां पर विवाजित हो रही है और यह खेतों में पानी अभी जा रहा है और दोस्तों यहां पर अभी पीने का पानी भी नहीं है और यह नहर का पानी पी नहीं सकते क्योंकि दोस्तों काफी गंदा पानी है और देख सकते हैं दोस्तों काफी तेजी से नहर आ रही है इस साइड जी और अभी हम चलेंगे नाथना और कुछी देर में नाथना झाल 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 और खजय हो उती है प्राभना hora अरी रिप झम पिधक बाउट पिल आ हुट यहाँब यहाँवित कि इजाती है झाल